नमस्कार दोस्तों, मैं हूं BHAWNA. स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Passionate Biology में। आज का हमारा टॉपिक है PESTS OF PULSES। जी हाँ दोस्तों, आज हम दाल के पेस्ट के बारे में जानकारी लेंगे, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट पेस्ट है ग्रीसी cutworm. इसका साइंटिफिक नेम है एग्रोटिस इप्सिलन, ऑर्डर है लेपिडोप्टेरा, फैमिली है नॉक्टिडी, होस्ट है gram, peas, cowpeas, cotton, potato, wheat, tobacco, chillies and brinjal. इसके जो कैटरपिलर होते हैं वो पहले तो प्लांट से नीचे गिरी हुई पत्तियों की एपिडर्मिस को खाते हैं। ये दिन के टाइम छिपे रहते हैं और इवनिंग और नाइट में फीड करते हैं और बाद में इसके कैटरपिलर लीफ ब्रांचेस और शूट को ग्राउंड लेवल से कट करना स्टार्ट करते हैं और पूरी फसल बर्बाद कर देते हैं। इसमें होलोमेटाबोलस मीन्स कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस पाई जाती है। मीन्स लाइफ साइकिल में फोर स्टेजेस होती हैं, egg, larva, pupa and adult. इसमें फीमेल लीफ की लोअर सरफेस पर क्लस्टर्स में तीस से पचास एग्स देती है। ये एग्स स्फेरिकल होते हैं और येलोइश कलर के वन एम एम लॉन्ग होते हैं। एक फीमेल अपने लाइफ स्पैन में लगभग एक हज़ार एग्स देती है, जिससे चार से सात दिन बाद हैच होकर के लार्वा निकलते हैं। लेकिन विंटर में ये इंक्यूबेशन पीरियड बारह से पंद्रह दिन का भी हो सकता है। इसमें फाइव लार्वल स्टेजेस पाई जाती हैं। लार्वल पीरियड चार से छः वीक्स का होता है। Fully grown caterpillar four point six centimetre long, smooth और डल ग्रे ब्राउन कलर का होता है। ये नॉक्टर्नल होते हैं और डे टाइम में अपने आप को सॉइल क्रैक्स में छिपा लेते हैं। अब इसमें प्यूपा बनता है। प्यूपेशन की प्रोसेस सॉइल क्रैक्स में ही होती है। प्यूपल पीरियड दस से तेरह दिन का समर में, जबकि विंटर में थर्टी डेज का होता है। प्यूपा रेडिश ब्राउन कलर का ट्वेंटी एम एम लॉन्ग होता है।
जिससे फुली ग्रोन एडल्ट मॉथ निकलता है। मॉथ ब्राउन कलर का 25 mm लॉन्ग होता है। फोर विंग पर डार्क ग्रे पैचेस होते हैं। ये दिन में छिपे रहते हैं और रात में एक्टिव होते हैं। इसमें मेल में बाईपेक्टिनेट एंटीनी और फीमेल में फिलीफॉर्म होती है। इसके हाइंड विंग्स वाइट कलर के होते हैं। पर ईयर इनकी दो जनरेशन्स होती हैं। जनरेशन वन जनरेशन इनकी फाइव टू नाइन वीक्स की होती है, मीन्स एक जनरेशन इनकी पाँच से नौ वीक की होती है। Control, clean cultivation, collection of adult moths by light trap, use of chemicals such as 5% heptachlor और chlordane dusting at the rate of 30 से 40 kilogram per hectare, spray of carbaryl और एंडोसल्फान और application of any contact insecticide, use of larval parasites like Microgaster and use of predators like Broscus punctatus and bimaculatus. Second pest है प्लम मॉथ। इसका साइंटिफिक नेम है एक्सिलेस्टिस आर्टमोसा, ऑर्डर है लेपिडोप्टेरा और फैमिली है टेरोफोरिडी, होस्ट है रेड ग्राम pigeonpea. इसके कैटरपिलर प्लांट के सीड्स और एंथर पर फीड करते हैं। इसमें होलोमेटाबोलस मीन्स कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस पाई जाती है, जिसमें लाइफ साइकिल में फोर स्टेजेस होती हैं, egg, larva, pupa and adult. इसमें female pods, buds, shoot, leaves और फ्लावर्स पर सिंगल या क्लस्टर्स में येलोइश ग्रीन, ग्रीन कलर के एग्स देती है। एक फीमेल अपने लाइफ स्पैन में लगभग 100 एग्स देती है, जिससे दो से पाँच दिन में इंक्यूबेट होकर के लार्वा निकलते हैं।
इसमें 5 लार्वल स्टेजेस पाई जाती हैं। लार्वल पीरियड 10 से 25 दिन का होता है। फुली ग्रोन लार्वा लगभग 1.25 centimetre long, greenish brown colour का होता है, जिसके बॉडी पर स्पाइंस और हेयर्स होते हैं। अब प्यूपेशन की प्रोसेस होती है। प्यूपा हेयर से कवर्ड होता है। प्यूपल पीरियड 18 से 45 दिन का होता है, जिससे एडल्ट मॉथ निकलता है जो 7 एम एम लॉन्ग होता है और ग्रीनिश ब्राउन कलर का इसकी ग्रीनिश ब्राउन कलर की इसकी बॉडी होती है। Control, collection and destruction of infested pods, spray of 0.07% endosulfan और any synthetic pyrethroid, use of larval parasites in biological control measures. Third pest है redgram pod fly. इसका साइंटिफिक नेम है मेलानेग्रोमाइजा ऑब्ट्यूसा और इसका ऑर्डर है डिप्टेरा। इसके फैमिली है एग्रोमाइजिडी। होस्ट है red gram, cowpea, soybean and other members of Leguminosae. इसके जो लार्वा होते हैं उन्हें मैगट कहते हैं। ये बरो बना लेते हैं और सीड्स यानी बीज पर फीड करते हैं और 60% पॉड्स को डिस्ट्रॉय कर देते हैं। इसमें होलोमेटाबोलस मीन्स कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस पाई जाती है। मीन्स लाइफ साइकिल में 4 स्टेजेस होती हैं, egg, larva, pupa and adult. इसमें फीमेल पॉड के अंदर अपना ओविपोजिटर इंसर्ट करके लगभग 30 से 80 एग्स देती है, जिससे 3 से 5 दिन बाद इंक्यूबेट होकर के मैगट निकलते हैं। लार्वल पीरियड 8 से 12 दिन का होता है। Fully mature maggot creamy white colour का 3 से 4 एम एम लॉन्ग होता है। अब इसमें प्यूपेशन की प्रोसेस होती है, जिसमें ककून का फॉर्मेशन होता है। ककून ब्राउन कलर का होता है और पॉड के अंदर बनता है। प्यूपल पीरियड 6 से 10 दिन का होता है, जिसके बाद एडल्ट ककून से एक होल बना करके बाहर निकलता है। एडल्ट फ्लाई बहुत ही छोटी 1.5 mm लॉन्ग होती है। एडल्ट का लाइफ स्पैन सिर्फ 2 दिन का ही होता है। एक जनरेशन को कंप्लीट होने में लगभग 3 वीक्स का समय लगता है। एक साल में इनकी बहुत सी जनरेशन्स होती हैं। Control, collection and destruction of damaged pods, spraying with any contact insecticides 0.07% endosulfan during the early infestation at flowering and pod forming stage. Use of larval parasites like Euderus agromyzae and pupal parasites like Euderus levatus. Fourth pest है gram pod borer. इसका साइंटिफिक नेम है हेलिकोवर्पा आर्मिगेरा। ऑर्डर है लेपिडोप्टेरा, फैमिली है नॉक्टिडी, होस्ट है gram, red gram, peas, tomato and tobacco. इसमें कैटरपिलर पहले तो लार्वा और शूट पर फीड करते हैं। जब पॉड का फॉर्मेशन होता है तो पॉड को बोर करके डेवलप हो रहे सीड्स को खाते हैं। इसमें holometabolous metamorphosis means complete metamorphosis पाई जाती है। लाइफ साइकिल में 4 स्टेजेस होती हैं, egg, larva, pupa and adult. इसमें फीमेल लीव्स पर, शूट पर या प्लांट के अदर पार्ट्स पर स्फेरिकल ग्रीनिश येलो कलर के एग्स देती है। एक फीमेल अपनी लाइफ साइकिल में 700 एग्स देती है, जिससे हैच होकर के 2 से 4 दिन बाद लार्वा मीन्स कैटरपिलर निकलते हैं। लार्वल पीरियड 12 से 20 दिन का होता है। फुली ग्रोन कैटरपिलर लार्वा यानी लार्वा लगभग 35 M M long, green colour का और साइड में ग्रे स्ट्रिप्स होती हैं। इसमें 4 लार्वल स्टेजेस पाई जाती हैं। इसमें फर्स्ट स्टार लार्वा पॉड में घुस जाता है और ग्रेन्स पर फीड करता है और अंदर ही इसमें मोल्टिंग होती है।
जब लार्वा फुली ग्रोन हो जाता है तो ये ज़मीन पर गिर जाता है और सॉइल में प्यूपेशन की प्रोसेस होती है। प्यूपल पीरियड सात से पंद्रह दिन का होता है। प्यूपा डार्क ब्राउन कलर का सिक्सटीन एम एम लॉन्ग होता है, जिससे एडल्ट बाहर निकलता है। एडल्ट बड़ा रेडिश ब्राउन कलर का मॉथ होता है। ये ट्वेंटी एम एम लॉन्ग होता है। Four wing light brown colour के होते हैं, जिसमें सेंटर में एक ब्लैक स्पॉट होता है और वी शेप्ड होते हैं और hind wing light dull colour का, जिसके, जिसमें डार्क कलर का बॉर्डर होता है। पर ईयर इनकी एट जनरेशन्स होती हैं। Control, hand picking of caterpillar at initial stage of infestation, plowing the field after harvest, use of chemical measures such as spraying of carbaryl or endosulfan and synthetic pyrethroids and are generally recommended. Use of egg parasites like Trichogramma confusum. Fifth pest है redgram pod bug. इसका साइंटिफिक नेम है क्लेविग्राला गिब्बोसा स्पिनोला। ऑर्डर है हेमिप्टेरा, फैमिली है कॉरिडी, होस्ट है रेड ग्राम काउपी। इसके निम्फ और एडल्ट्स दोनों ही पॉट्स पर फीड करते हैं, जिससे उनमें येलो पैचेस बन जाते हैं और ग्रेन्स का डेवलपमेंट रुक जाता है। इसमें hemimetabolous metamorphosis means incomplete metamorphosis पाई जाती है। मीन्स लाइफ साइकिल में थ्री स्टेजेस होती हैं, एग, निम्फ एंड एडल्ट। इसमें फीमेल लीव्स और पॉट्स पर क्लस्टर्स में तीन से पंद्रह एग्स देती है। एक फीमेल अपनी लाइफ साइकिल में लगभग चार सौ एग्स देती है, जिससे आठ से बारह दिन में इंक्यूबेट होकर के निम्फ निकलते हैं। इसमें फाइव निम्फल स्टेजेस पाई जाती हैं। निम्फल पीरियड सत्रह से तीस दिन का होता है। Nymph small reddish green colour के होते हैं, जिसमें स्पाइंस होते हैं। निम्फल पीरियड ख़त्म होने के बाद ये एडल्ट में कन्वर्ट हो जाते हैं। एडल्ट दो centimetre long greenish brown colour के होते हैं। एडल्ट का लाइफ स्पैन सिक्स डेज का होता है। Control, collection and destruction of infested pots, use of insecticides like 0.03% Metasystox और 0.1% lindane, use of hymenopteran egg parasites and use of mites for nymphs and adults. Thank you. That's all.